आज पर्यावरण पारिस्थितिकी विषय का तीसरा दिन है। ये तीसरा चैप्टर है जो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। उम्मीद है कि आप सभी लोग देखकर अच्छे से नोट्स भी बना रहे होंगे। जिस तरह से मैं बताता जाता हूँ, अगर उसी तरह से आप नोट्स बनाएंगे तो इस विषय की आधारभूत समझ निश्चित रूप से आप में विकसित होगी। जहाँ तक तथ्यों की बात है, मैं प्रत्येक अध्याय समाप्त होने पर संबंधित तथ्यों को आपके सामने प्रस्तुत कर दूंगा। तथ्य आपसे नहीं छूटेंगे। पढ़ाते समय मैं अस्सी फीसदी तथ्य लेकर चल रहा हूँ, बीस फीसदी तथ्य जो बचे रह जाएंगे वो आगे पीछे कवर हो जाएंगे, इसलिए आप निश्चिंत रहिए। बस आप मेरे साथ साथ चलते रहिए। पर्यावरण पारिस्थितिकी को कवर करते हैं। आज तीसरे अध्याय में हम पर्यावरण पारिस्थितिकी के अन्य पक्षों पर चर्चा करेंगे, जैसे पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता क्या होती है, खाद्य श्रृंखला क्या होती है, आहार जाल क्या होता है, इसके अलावा पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता या अस्थिरता क्या होती है, और साथ में पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा प्रवाह के साथ साथ कुछ विपरीत प्रभाव भी पड़ते हैं। ऊर्जा प्रवाह तो एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर तक और तीसरे और चौथे तक होता ही है, जिससे खाद्य श्रृंखला निर्मित होती है। लेकिन ऊर्जा प्रवाह के साथ साथ कुछ नकारात्मक पक्ष भी उभरते हैं, क्योंकि इस प्रकृति में जीवधारियों के लिए भोजन है तो कुछ विषैले पदार्थ भी होते हैं जो ऊर्जा प्रवाह के साथ साथ एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में पहुंच जाते हैं। इसे हम जैव संचयन कहते हैं। सबसे पहला टॉपिक है जैव संचयन यानी बायो अक्यूमुलेशन। पारिस्थितिक तंत्र में एक खाद्य श्रृंखला में एक पोषण स्तर से लेकर दूसरे पोषण स्तर तक ऊर्जा का प्रवाह होता है और इसे हम ऊर्जा का एक दिशीय प्रवाह कहते हैं, जो कि आप पहले पढ़ चुके हैं। लेकिन खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा प्रवाह के साथ साथ आपने पढ़ा होगा कि खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा प्रवाह के साथ ही जैविक और अजैविक तत्वों का भी प्रवाह होता है, चक्रण होता रहता है। लेकिन ऊर्जा प्रवाह के साथ साथ कुछ जहरीले तत्वों का भी खाद्य श्रृंखला में प्रवेश हो जाता है। खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा प्रवाह के साथ कुछ प्रदूषक तत्वों अर्थात जहरीले तत्वों का भी प्रवेश हो जाता है, जो लंबे समय तक खाद्य श्रृंखला में बने रहते हैं। इसे ही हम बायो एक्यूमुलेशन या जैव संचयन कहते हैं। <laughs> जैव संचयन खाद्य श्रृंखला के प्रत्येक पोषण स्तर पर होता है, क्योंकि खाद्य श्रृंखला के प्रत्येक पोषण स्तर पर जीवन द्वारा भोजन ग्रहण किया जाता है। तो इसलिए खाद्य श्रृंखला के प्रत्येक पोषण स्तर पर जैव संचयन अर्थात प्रदूषक तत्वों का ग्रहण होता रहता है। जैव संचयन भोजन के द्वारा भी हो सकता है और श्वसन के द्वारा भी हो सकता है, क्योंकि हम श्वसन भी करते हैं तो बहुत सारे जहरीले तत्व हमारे फेफड़े के माध्यम से हमारे रक्त में प्रवेश कर जाते हैं, है ना। तो जैव संचयन भोजन के द्वारा भी हो सकता है और श्वसन के माध्यम से भी हो सकता है। प्रकृति में कुछ ऐसे या मानव द्वारा उत्पादित, कृत्रिम रूप से उत्पादित कुछ ऐसे प्रदूषक तत्व भी होते हैं जो कि अनिम्नीकृत होते हैं, इन्हें हम नॉन डिग्रेडेबल कहते हैं। नॉन डिग्रेडेबल वो होता है जो जीवाणुओं द्वारा पचाया नहीं जा सकता है, न ही जीवाणुओं द्वारा अपघटित किया जा सकता है और न ही मानव शरीर में उसका उपचय, उपापचय होता है। मतलब कुछ ऐसे इंसानों द्वारा बनाए गए कुछ ऐसे तत्व जैसे प्लास्टिक हो गया, डीडीटी हो गया जो कीटनाशक के रूप में उपयोग होता है, ऐसे तत्व जो सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटित नहीं हो पाते, लंबे समय तक मिट्टी और पानी में बने रहते हैं और साथ ही जब जीवों द्वारा उनका ग्रहण कर लिया जाता है भोजन के साथ, तो जीवों के शरीर में भी उनका शीघ्र उपापचय नहीं हो पाता, वो उपापचयित नहीं हो पाते। तो ऐसे तत्वों को हम क्या कहते हैं? अनिम्नीकृत पदार्थ कहते हैं। तो ऐसे निम्नीकृत पदार्थ जो जंतुओं के शरीर में जल्दी उपापचय नहीं हो पाते, जिनका उपापचयन नहीं हो पाता, वो एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर तक पहुंचते रहते हैं। यानी एक जीव में है, फिर दूसरे ऊपर ऊपरी पोषण स्तर का जीव उन्हें खा लिया तो ऊपरी पोषण स्तर में पहुंच गए। यानी शाकाहारियों से ऐसे अनिम्नीकृत तत्व, नॉन डिग्रेडेबल तत्व एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में पहुंच जाते हैं। शाकाहारियों से मांसाहारियों में, मांसाहारियों से उच्च मांसाहारियों में पहुंच जाते हैं। इससे वो खाद्य श्रृंखला के विभिन्न स्तर के जीवों पर बीमारियां उत्पन्न करते हैं, नकारात्मक प्रभाव डालते हैं। उदाहरण के लिए डीडीटी। डीडीटी एक ऐसा ही अनिम्नीकृत पदार्थ है, एक ऐसा ही अनिम्नीकृत प्रदूषक होता है जो मिट्टी और पानी में लंबे समय तक बना रहता है। डीडीटी का उपयोग कीटनाशकों के रूप में किया जाता है। इंसानों द्वारा खेतों में कीटनाशकों के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। डीडीटी एक अनिम्नीकृत प्रदूषक होता है जो जल्दी अपघटित नहीं हो पाता। विशेष रूप से जीवधारियों के साथ साथ मनुष्यों पर भी इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। डीडीटी प्रमुख कारण है कैंसर का। मानव में जो कैंसर होता है या डायबिटीज, टाइप टू डायबिटीज जो होता है, उसका प्रमुख कारण होता है डीडीटी। इसी तरह से कुछ भारी पदार्थ होते हैं। भारी पदार्थ जैसे कुछ भारी धातुएं जैसे पारा हो गया, सीसा हो गया, कैडमियम हो गया, है ना। पारा, सीसा और कैडमियम जैसे जो भारी तत्व होते हैं या भारी धातुएं होती हैं, ये भी शीघ्र निम्नीकृत नहीं हो पाते, ये डिग्रेडेबल नहीं होते हैं, ये नॉन डिग्रेडेबल होते हैं। तो अनिम्नीकृत होने के कारण ये लंबे समय तक पानी मिट्टी में बने रहते हैं, हवा में बने रहते हैं और इनके चलते बहुत सी बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं। जैसे सीसे से जो मनुष्य या जीवों का जो तंत्रिका तंत्र होता है, मस्तिष्क का एक भाग होता है, तो जीवों का तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है, विशेषकर मनुष्यों का। इसी तरह से पारे से एक कैडमियम से इटाई इटाई नामक बीमारी हो जाती है और पारे से पारे से होने वाली बीमारी को हम मिनीमाटा कहते हैं, है ना। तो ये जो भारी धातुएं होती हैं ये भी अनिम्नीकृत होती हैं और लंबे समय तक प्रकृति में और जंतुओं के शरीर में बने रहते हैं और ये बीमारियां उत्पन्न करते हैं। जैव संचयन के बाद अगला स्तर है सहक्रिया। सहक्रिया जैव संचयन के परिणाम स्वरूप जरूरी नहीं है कि केवल एक ही प्रदूषक तत्व जंतुओं में प्रवेश करे। जैव संचयन के परिणाम स्वरूप एक से अधिक विषैले पदार्थ या जहरीले तत्व भी जीवों के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। और जब खाद्य श्रृंखला में दो या दो से अधिक प्रदूषक तत्व, खाद्य श्रृंखला में या जीवों के शरीर में दो या दो से अधिक प्रदूषक तत्व मिलकर अधिक जहरीले तत्व का निर्माण करते हैं, अधिक विषैले तत्व का निर्माण करते हैं, तो जीवों के शरीर पर उसका प्रभाव एक प्रदूषक की तुलना में कहीं अधिक होता है। खाद्य श्रृंखला में खाद्य श्रृंखला में प्रवेश कर गए जब दो या दो से अधिक प्रदूषक तत्व होते हैं तो अपेक्षाकृत अधिक जहरीले पदार्थ का निर्माण होता है जो एक प्रदूषक तत्व की तुलना में ज़्यादा दुष्प्रभाव डालता है जीवधारियों के शरीर पर। इस क्रिया को ही हम क्या कहते हैं, इसे हम सहक्रिया करते हैं यानी सिनर्जिज्म कहते हैं। जैव आवर्धन, बायोमैग्निफिकेशन। एक बार जब जैव संचयन के परिणाम स्वरूप जब एक बार जब प्रदूषक तत्व खाद्य श्रृंखला में प्रवेश कर जाते हैं, जैव संचयन के माध्यम से जो प्रदूषक तत्व एक बार जब खाद्य श्रृंखला में प्रवेश कर जाते हैं तो एक खाद्य खाद्य श्रृंखला के एक पोषण स्तर के जीवों से लेकर दूसरे, तीसरे, चौथे पोषण स्तर में वो बढ़ते रहते हैं। इसका ऊपर का जीव हमेशा निचले जीव को खाता रहता है। ऊपर का एक मांसाहारी नीचे के कई शाकाहारियों को खाता है। ऊपर का जो एक शाकाहारी होता है वो नीचे के कई, सॉरी, ऊपर का एक जो मांसाहारी जीव है वो नीचे के कई शाकाहारी जीवों को खाता है। इसके अलावा जो उच्च मांसाहारी जीव है वो निचले कई मांसाहारियों और शाकाहारियों को खा लेता है। तो इसके चलते एक पोषण स्तर से अगले पोषण स्तर में प्रदूषक तत्वों का सांद्रण बढ़ता जाता है स्वाभाविक रूप से। आप इसे समझ कर देखिए, जब जैव संचयन द्वारा प्रदूषक तत्वों का खाद्य श्रृंखला में प्रवेश हो जाता है तो भोजन संबंध स्थापित होने के चलते एक पोषण स्तर से अगले पोषण स्तर के जीवों में प्रदूषक तत्वों का सांद्रण बढ़ता जाएगा। उदाहरण के लिए शाकाहारियों की तुलना में, उदाहरण के लिए शाकाहारी जीवों, उदाहरण के लिए चूहा है ना, शाकाहारी जीव, जीवों की तुलना में मांसाहारियों में प्रदूषक तत्वों का सांद्रण अधिक होगा। इसी तरह से मांसाहारी जीवों की तुलना में उच्च मांसाहारी जीवों में प्रदूषक तत्वों का सांद्रण अधिक हो जाता है। इसे ही हम क्या कहते हैं? जैव आवर्धन कहते हैं। चाहे जैव संचयन हो या सहक्रिया हो या जैव आवर्धन हो, जो तीनों मैंने आपको पढ़ाए, ये एक टर्म है। टर्म से संबंधित सवाल आपसे पूछे जाएंगे, इसलिए आप तीनों को पृथक पृथक अलग रूप में समझ लीजिएगा। कभी भी इनसे संबंधित सवाल आपसे परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। हमने बताया जैव संचयन, सहक्रिया और जैव आवर्धन। अब आगे हम देखेंगे पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता क्या होती है, है ना। ये बिल्कुल स्वतंत्र टॉपिक है। अभी तक मैंने पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा प्रवाह के परिणाम स्वरूप जिन विषैले तत्वों का खाद्य श्रृंखला में प्रवेश हो जाता है उसके बारे में टर्मिनोलॉजीज को मैंने बताया, विशेष रूप से तीन टर्मिनोलॉजीज। अब आगे एक स्वतंत्र टॉपिक शुरू हो रहा है जिसका नाम है पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता। सिंपल सी बात है, पौधे सौर ऊर्जा को जो संचित कर लेते हैं ना अपने भीतर, वो उनका उत्पादन होता है। कोई पौधा जित इकाई समय में, प्रत्येक समय में जितने जैविक पदार्थों का संचयन करता है, सौर ऊर्जा को रूपांतरित करके जितने जैविक पदार्थों का संचयन करता है प्रति इकाई समय में, उसे ही पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता कहते हैं। इसको थोड़ा परिभाषिक तौर पर बोलें तो किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में, है ना, पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता की बात हो रही है, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में हरी पत्ती वाले पौधों अर्थात प्राथमिक उत्पादकों द्वारा प्रति इकाई समय में संचित जैविक पदार्थों की सकल मात्रा को पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता कहते हैं। क्लियर? यानी प्रति इकाई समय में जो प्राथमिक उत्पादक हरे पौधे होते हैं, प्रति इकाई समय में जितने जैविक पदार्थों का संचय करते हैं उसके सकल मात्रा को पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता कहते हैं। वनस्पतियों द्वारा जो जैविक ऊर्जा संचित की जाती है, वनस्पतियां जो भी जैविक ऊर्जा अपने भीतर संचित करते हैं उसे हम जैविक भार यानी बायोमास कहते हैं। वनस्पतियां जो भी जैविक ऊर्जा संचित करती हैं उसे हम बायोमास कहते हैं। जो भी जैविक पदार्थ अपने भीतर वो संचित कर लेती हैं सौर ऊर्जा को रूपांतरित करके, उसे जैविक भार कहते हैं। और तंत्र में जैविक भार की वृद्धि दर को ही पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता कहते हैं। यानी प्रति इकाई समय में जैविक भार की जो वृद्धि दर, वृद्धि दर का मतलब प्रति इकाई समय है ना, प्रति इकाई समय में जैविक पदार्थों की जो वृद्धि दर होती है उसे तंत्र की उत्पादकता कहते हैं। यानी पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता किस पर निर्भर करती है? यानी पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता जैविक पदार्थों की वृद्धि दर पर निर्भर करती है। यही है मेन बात। पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता तंत्र में जैविक पदार्थों की वृद्धि दर पर निर्भर करती है या वृद्धि दर की द्योतक होती है। पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता किस पर निर्भर करती है? सौर ऊर्जा की सुलभता पर निर्भर करती है।
क्लियर? जिन क्षेत्रों में सौर ऊर्जा की मात्रा की सुलभता जितनी अधिक होगी, उस क्षेत्र में हरी पत्ती वाले प्राथमिक उत्पादकों द्वारा जैविक पदार्थों की वृद्धि दर उतनी ही जैविक पदार्थों की वृद्धि दर। तो जैविक पदार्थों की वृद्धि दर कब अधिक होगी? जिन क्षेत्रों में सौर ऊर्जा की उपलब्धता जितनी अधिक होगी, वहां पर जैविक पदार्थों की वृद्धि दर उतनी अधिक होगी। अर्थात पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता सौर ऊर्जा की सुलभता पर निर्भर करती है। सौर ऊर्जा की सुलभता जितनी अधिक होगी, प्राथमिक उत्पादकों द्वारा जैविक पदार्थों की वृद्धि दर उतनी ही अधिक हो जाएगी। आप अगर ग्लोब पर देखिए, पृथ्वी की ग्लोब पर, तो पृथ्वी की ग्लोब ग्लोब को ग्लोब को अगर आप ध्यान से देखिए तो सबसे ज्यादा सौर ऊर्जा कहाँ प्राप्त होती है? विषुवत रेखीय क्षेत्रों में प्राप्त होती है। विषुवत रेखीय क्षेत्रों में सबसे ज्यादा सौर ऊर्जा प्राप्त होती है, इसलिए विषुवत रेखीय क्षेत्रों में सबसे ज्यादा जैव विविधता पाई जाती है। आपने पढ़ा होगा कि जो विषुवत रेखीय वर्षावन होते हैं, विषुवत रेखीय वर्षावन पृथ्वी की केवल पांच प्रतिशत क्षेत्रफल पर स्थित हैं, लेकिन विश्व के संपूर्ण बायोडायवर्सिटी यानी जैव विविधता का पचास प्रतिशत भाग विषुवत रेखीय वर्षावनों में पाया जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि विषुवत रेखीय क्षेत्रों में सौर ऊर्जा की सुलभता अधिक है। तो आपने पढ़ा कि पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता किस पर निर्भर करेगी? सौर ऊर्जा की सुलभता पर निर्भर करेगी। पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता जितनी अधिक होगी, पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता का मतलब क्या है? आपने पढ़ा प्राथमिक उत्पादकों द्वारा प्रति इकाई समय में संचित जैविक पदार्थों की मात्रा, सकल मात्रा को उत्पादकता कहते हैं, प्राथमिक उत्पादक पौधों द्वारा। तो पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता जितनी अधिक होगी, पारिस्थितिक तंत्र में बायोडायवर्सिटी यानी जीवों की विविधता उतनी अधिक होगी। क्यों? क्योंकि जीव किस पर निर्भर करते हैं? पौधों की उत्पादकता पर निर्भर करते हैं। तो जीवों की विविधता उतनी अधिक होगी। जीवों की विविधता जितनी होगी, आहार जाल की जीवों की जो विविधता होती है यानी जो जैव विविधता होती है, आहार जाल की विविधता को बढ़ाती है, है ना। ये अधिक होगा तो आहार जाल की विविधता बढ़ेगी, और आहार जाल की विविधता जितनी ही अधिक होगी, पारिस्थितिकी तंत्र की स्थिरता उतनी ही अधिक होगी। कैसे, इसको हम थोड़ी देर में समझाएंगे। अभी आहार जाल की विविधता जितनी अधिक होगी, पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता उतनी ही बढ़ेगी। खाद्य श्रृंखला यानी फूड चेन, एक दूसरे को खाने वाले जीवों के अनुक्रम को हम खाद्य श्रृंखला कहते हैं। एक दूसरे को खाने वाले जीवों का अनुक्रम, पौधों को शाकभक्षी खा जाते हैं, शाकभक्षियों को मांसभक्षी और मांसभक्षियों को उच्च मांसाहारी। तो एक दूसरे को खाने वाले जीवों के अनुक्रम को ही हम क्या कहते हैं?
खाद्य श्रृंखला कहते हैं। खाद्य श्रृंखला में प्रत्येक जीव दूसरे जीव का भोजन होता है। प्रत्येक पोषण स्तर का जीव ऊपरी पोषण स्तर के जीव का भोजन होता है। खाद्य श्रृंखला के माध्यम से ही एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर तक ऊर्जा का एक दिशीय प्रवाह होता रहता है। यानी उत्पादकों को शाकाहारी खा जाते हैं, शाकाहारियों को मांसाहारी खा जाते हैं, मांसाहारियों को उच्च मांसाहारी खा जाते हैं और इन सभी की मृत्यु होने पर अपघटक उन्हें वियोजित कर देते हैं। इन सभी की मृत्यु होने पर अपघटक उन्हें वियोजित कर देते हैं। इस प्रकार खाद्य श्रृंखला के अंतर्गत उत्पादक, शाकाहारी, मांसाहारी, उच्च मांसाहारी और अपघटक अर्थात कवक और सूक्ष्म बैक्टीरिया, सूक्ष्म जीव, इन सभी को हम खाद्य श्रृंखला के अंतर्गत शामिल करते हैं और इन सभी के माध्यम से ऊर्जा का एक दिशीय प्रवाह होता है। ये सभी परस्पर भोजन और भक्षक के रूप में संबंधित होते हैं। इन सभी में कौन सा संबंध होता है? भोजन और भक्षक का संबंध होता है। यानी प्रत्येक पोषण स्तर का जीव ऊपरी पोषण स्तर के जीव का भोजन होता है। खाद्य श्रृंखला दो रूपों में पाई जाती है। पहला है चारण खाद्य श्रृंखला और दूसरा है अपघटक खाद्य श्रृंखला। चारण खाद्य श्रृंखला क्या होती है? चारण खाद्य श्रृंखला के अंतर्गत प्रत्येक पोषण स्तर, एक पोषण स्तर से लेकर, एक पोषण स्तर से लेकर अगले पोषण स्तर के जीव तक ऊर्जा का एक दिशीय प्रवाह होता है। चारण खाद्य श्रृंखला, चारण खाद्य श्रृंखला के अंतर्गत ऊर्जा का प्रवाह पोषण स्तर एक के, ध्यान से सुनिएगा, चारण खाद्य श्रृंखला के अंतर्गत ऊर्जा का प्रवाह पोषण स्तर एक, उसमें कौन होता है पोषण स्तर एक में? हरी पत्ती वाले पौधे होते हैं। तो इसके अंतर्गत ऊर्जा का प्रवाह पोषण स्तर एक के स्वपोषित हरे पौधों से लेकर पोषण स्तर चार के परपोषित सर्वाहारियों तक होता है। ऊर्जा का प्रवाह कहां से कहां तक होता है? वनस्पतियों से लेकर सर्वाहारियों तक। दो में गया, तीन में गया, चार में गया, इस तरह से ऊर्जा का एक दिशीय प्रवाह होता है। तो चारण खाद्य श्रृंखला के अंतर्गत ऊर्जा का एक दिशीय प्रवाह पोषण स्तर एक के स्वपोषित हरे पौधों से लेकर पोषण स्तर चार के सर्वाहारियों तक होता है। वहीं अपघटक खाद्य श्रृंखला के अंतर्गत मृत जीवों और वनस्पतियों को सूक्ष्म जीवों द्वारा वियोजित कर दिया जाता है और सूक्ष्म जीव वियोजन की प्रक्रिया में प्राप्त जैविक पदार्थों को घोल के रूप में ग्रहण करते हैं। इस प्रक्रिया में, है ना, जैविक पदार्थों को घोल के रूप में ग्रहण करते हैं। इस प्रक्रिया में सूक्ष्म जीव विभिन्न जैविक और अजैविक पदार्थों का सरलीकरण कर देते हैं, उनके घटकों में परिवर्तित कर देते हैं और ये पदार्थ फिर से हरे पत्ती वाले पौधों द्वारा उपलब्ध हो जाते हैं, या ये पदार्थ फिर से हरी पत्ती वाले पौधों के लिए सुलभ हो जाते हैं, मिट्टी में चले जाते हैं।
खाद्य जाल या आहार जाल, आमतौर पे लोग खाद्य जाल, सॉरी, खाद्य जाल या आहार जाल, आमतौर पे लोग खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल को एक ही समझते हैं। इससे पहले हमने खाद्य श्रृंखला पढ़ा। खाद्य श्रृंखला एक बहुत ही सरल श्रृंखला होती है, है ना, उसमें एक ही खाद्य श्रृंखला है। लेकिन खाद्य जाल क्या होता है? कई खाद्य श्रृंखलाओं का समूह होता है। खाद्य श्रृंखला इस संकल्पना पर आधारित है कि एक जीव एक ही प्रकार का भोजन करता है। हम अभी खाद्य श्रृंखला की बात कर रहे हैं, हम खाद्य जाल की बात नहीं कर रहे हैं। खाद्य श्रृंखला जो हमने इसके पहले पढ़ाया, इस संकल्पना पर आधारित है कि एक जीव एक ही प्रकार का भोजन करता है, यानी सांप केवल मेढक को खाता है, मेढक केवल टिड्डा को खाता है और टिड्डा घास खा जाता है। तो खाद्य श्रृंखला इस संकल्पना पर आधारित है, इस तथ्य पर आधारित है कि एक जीव एक ही प्रकार का भोजन करता है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि एक कई प्रकार की, एक किसी पारिस्थितिक तंत्र में कई प्रकार की खाद्य श्रृंखलाएं हो सकती हैं, जैसे कि आपको दिखाया गया है। अभी सरल रूप में देखते हैं, घास को चूहा भी खा रहा है, टिड्डा भी खा रहा है, खरगोश भी खा रहा है। चूहे को सांप, सांप को जंगली बिल्ली, चूहे को उल्लू भी खा सकता है और उल्लू को बाज भी खा सकता है। घास को टिड्डा, टिड्डे को मेढक, सांप। यानी सांप यहाँ पे देखिए केवल चूहे को नहीं खा रहा है, सांप मेढक को भी खा रहा है। यानी ये सभी चार अलग अलग खाद्य श्रृंखला दिखाई गई है। खाद्य श्रृंखला एक, खाद्य श्रृंखला दो, खाद्य श्रृंखला तीन, खाद्य श्रृंखला चार। और इन चारों खाद्य श्रृंखलाओं में उच्च मांसाहारी कौन है? शेर। क्योंकि इन सभी खाद्य श्रृंखलाओं के माध्यम से ऊर्जा का प्रवाह अंत में कहां तक हो रहा है? शेर तक हो रहा है। तो किसी पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य श्रृंखलाएं एक से अधिक हो सकती हैं, कई खाद्य श्रृंखलाएं हो सकती हैं और ये सभी खाद्य श्रृंखलाएं परस्पर संबंधित होती हैं। अब ध्यान से देखिए, ये सभी खाद्य श्रृंखलाएं परस्पर संबंधित होती हैं, यानी किसी न किसी पोषण स्तर पर ये संबंधित हैं। जैसे घास को तीन प्रकार के शाकाहारी खा रहे हैं, चूहा भी, टिड्डा भी और खरगोश भी। जंगली बिल्ली खरगोश को भी खा सकती है और सांप को भी खा सकती है। यहाँ पे लिख रहा है जंगली बिल्ली खरगोश को भी खा सकती है और सांप को भी खा सकती है। इसी तरह से सांप मेढक को भी खा सकता है और यही सांप चूहे को भी खा सकता है। यानी ये सभी जो खाद्य श्रृंखलाएं हैं अलग थलग नहीं है, किसी न किसी पोषण स्तर पर वो एक दूसरे से संबंधित हैं। तो एक पारिस्थितिक तंत्र में एक से अधिक खाद्य श्रृंखलाएं हो सकती हैं और ये सभी खाद्य श्रृंखलाएं परस्पर संबंधित होती हैं। यानी कई खाद्य श्रृंखलाओं के परस्पर जुड़े हुए नेटवर्क को, परस्पर जुड़े हुए यानी परस्पर जुड़े हुए कई खाद्य श्रृंखलाओं के एक नेटवर्क को हम खाद्य जाल कहते हैं या आहार जाल कहते हैं। इंग्लिश में इसे फूड वेब बोलते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है एक दूसरे से जुड़ी हुई खाद्य श्रृंखलाओं के नेटवर्क को खाद्य जाल कहते हैं। खाद्य जाल में एक ही जीव, उदाहरण के लिए सांप ले लेते हैं, अब ये पूरा का पूरा क्या है? ये तो एक खाद्य श्रृंखला है और ये चार खाद्य श्रृंखला है, लेकिन ये पूरा का पूरा क्या है? ये हो गया खाद्य जाल। ये पूरा एक साथ हम क्या कहेंगे? ये एक खाद्य जाल है। एक खाद्य जाल में आपको कई खाद्य श्रृंखला दिखाई दे रही है। तो खाद्य जाल में एक ही जीव, उदाहरण के लिए सांप, खाद्य जाल में एक ही जीव, सांप वही है, ये अलग अलग सांप नहीं है। तो खाद्य जाल में एक ही जीव कई खाद्य श्रृंखला का सदस्य हो सकता है। आप समझ रहे हैं? खाद्य जाल में एक ही जीव कई खाद्य श्रृंखला का सदस्य हो सकता है। यहां पर सांप देखिए, पोषण स्तर एक, दो, यहां पे सांप पोषण स्तर तीसरे पे है, और यहां पर सांप किस नंबर पर है? एक, दो, तीन, चार। मैंने बताया खाद्य जाल में एक ही जीव अलग अलग खाद्य श्रृंखला का सदस्य हो सकता है और साथ ही अलग अलग खाद्य श्रृंखला में उसका पोषण स्तर भी अलग अलग हो सकता है। जैसे यहां पर सांप किस पोषण स्तर पर है? इस श्रृंखला में तीसरे स्तर पर है और इस श्रृंखला में चौथे पोषण स्तर पर है। तो साथ ही वह जीव अलग अलग श्रृंखलाओं में अलग अलग पोषण स्तर पर भी हो सकता है। खाद्य जाल में एक ही जीव कई श्रृंखलाओं का सदस्य हो सकता है और साथ ही अलग अलग खाद्य श्रृंखलाओं में उसका पोषण स्तर भी अलग अलग हो सकता है। खाद्य जाल में एक ही पौधा कई शाकभक्षियों का भोजन हो सकता है। ये खाद्य जाल है। खाद्य जाल में एक ही पौधा कई शाकभक्षियों का भोजन हो सकता है। उदाहरण के लिए चूहा, टिड्डा और घास, ये सभी अपने सॉरी चूहा, टिड्डा और खरगोश, ये सभी अपने भोजन के लिए घास पर निर्भर हैं। इसके अलावा खाद्य श्रृंखला में, खाद्य जाल में एक ही जीव, खाद्य जाल में एक ही जीव कई, एक ही शाकभक्षी जीव कई मांसभक्षी जीवों का भोजन हो सकता है। हमने बताया खाद्य श्रृंखला के बारे में नहीं बता रहा हूं मैं, खाद्य जाल के बारे में बता रहा हूं। खाद्य जाल में एक ही पौधा कई शाक भक्षियों का भोजन हो सकता है और साथ ही उदाहरण के लिए चूहा, टिड्डा और खरगोश सभी घास पर निर्भर हैं। इसके अलावा खाद्य जाल में एक ही जीव अलग अलग खाद्य श्रृंखला के कई जीवों का भोजन या कई मांसभक्षियों का भोजन हो सकता है। यानी खाद्य श्रृंखलाएं एक दूसरे को अतिक्रमण करती रहती हैं। पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता, पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता किससे स्थापित होती है? किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में जीवों की संख्या जितनी ही अधिक होगी, यानी किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में जैव विविधता, बायोडायवर्सिटी जितनी ही अधिक होगी, है ना, खाद्य जाल की विविधता उतनी ही बढ़ेगी। किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में जैव विविधता जितनी ही अधिक होगी, खाद्य जाल की विविधता में उतनी ही वृद्धि होगी, यानी जैव विविधता खाद्य जाल की विविधता को बढ़ाती है और पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य जाल की विविधता में जितनी ही अधिक वृद्धि होगी, पारिस्थितिक तंत्र उतना ही स्थिरता को प्राप्त होगा। यानी अगर जीवों की विविधता घटने लगी तो खाद्य जाल की विविधता घट जाएगी, खाद्य जाल की विविधता घटेगी तो पारिस्थितिक तंत्र अस्थिर हो जाता है। पारिस्थितिकी के जनक हैं ईपी ओडम, पारिस्थितिकी के जनक कहलाते हैं। ईपी ओडम के अनुसार पारिस्थितिक तंत्र में जातियों यानी प्रजातियों की संख्या जितनी ही अधिक होगी, पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता उतनी ही बढ़ती है, ऐसा ईपी ओडम ने कहा है। उदाहरण के लिए हम पहले खाद्य श्रृंखला की बात करेंगे, फिर हम खाद्य जाल की बात करेंगे। हम बताएंगे कि खाद्य जाल की विविधता बढ़ने पर किस तरह से पारिस्थितिक तंत्र स्थिर रहता है। खाद्य श्रृंखला की बात करते हैं। खाद्य श्रृंखला सरल होती है। खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का ऊर्जा का प्रवाह एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर तक होता है, यही तो है ना। खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर तक होता है, यानी ऊर्जा प्रवाह का रास्ता एक ही होता है, उसमें कई श्रृंखलाएं नहीं होती, एक ही श्रृंखला होती है, है ना। तो इसमें ऊर्जा प्रवाह का कोई वैकल्पिक मार्ग नहीं होता, ऊर्जा प्रवाह का एक ही मार्ग होता है, है ना, एक पोषण स्तर से ऊपरी पोषण स्तर तक। तो ऊर्जा प्रवाह का एक ही मार्ग होता है, इसमें ऊर्जा प्रवाह का कोई वैकल्पिक मार्ग नहीं होता है। इसका दुष्प्रभाव क्या होता है? इसका दुष्प्रभाव ये होता है कि मान लेते हैं एक खाद्य श्रृंखला हमने ले लिया, घास, टिड्डा, मेढक, सांप, बाज। अब मान लेते हैं खाद्य श्रृंखला में किसी एक पोषण स्तर को ले लेते हैं। खाद्य श्रृंखला में यदि किसी एक पोषण स्तर के जीवों की संख्या तेजी से घटने लगे, मान लेते हैं सांप की संख्या तेजी से घटने लगे, तो इससे निचले पोषण स्तर के जीवों की स्थिति भी संकटमय हो जाती है। खाद्य श्रृंखला में किसी एक पोषण स्तर के जीवों की संख्या या जीवधारियों की संख्या अगर तेजी से घटने लगती है तो निचले पोषण स्तर पर स्थित जीवों की स्थिति संकटपन्न हो जाती है, संकटापन्न हो जाती है। निचले पोषण स्तर पर स्थित जीवों के ऊपर भी खतरा मंडराने लगता है। क्यों? क्योंकि जब सांप खत्म हो जाएंगे या कम हो जाएंगे तो बाज किसको खाएगा? ऐसी स्थिति में बाज मेढक को खाने लगेगा, क्योंकि सांप कम हो गया है। बाज जब मेढक को खाने लगेगा तो मेढक की संख्या बहुत तेजी से गिरेगी। मेढक की संख्या बहुत तेजी से गिरेगी तो किसकी संख्या बढ़ जाएगी? टिड्डों की संख्या बहुत तेजी से बढ़ेगी। टिड्डों की संख्या बहुत तेजी से बढ़ेगी तो पारिस्थितिक तंत्र में घास अनुपलब्ध हो जाएंगे, क्योंकि टिड्डे सारे घास को चर जाएंगे। होता क्या है कि घास जितना ही बढ़ेगा टिड्डा बढ़ेगा, टिड्डा बढ़ेगा तो मेढक बढ़ेगा, मेढकों की संख्या बढ़ेगी तो सांपों की संख्या बढ़ेगी, सांपों की संख्या बढ़ेगी तो बाजों की संख्या बढ़ेगी। खाद्य श्रृंखला इसी आधार पर होता है, इसी आधार पर आगे बढ़ती है, क्योंकि यहाँ पर उत्पादकता अधिक है। पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता जितनी होगी, जीवों की संख्या, जीवों की प्रजातियों की विविधता उतनी ही ज्यादा होगी। यहाँ पे उत्पादकता बढ़ जाएगी मतलब घास बढ़ जाएगा तो टिड्डा, मेढक, सांप, बाज सभी बढ़ जाएंगे। क्यों? क्योंकि सभी एक दूसरे के लिए भोजन, एक दूसरे पर भोजन के लिए निर्भर हैं। लेकिन खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा प्रवाह का एक ही मार्ग होता है, कोई वैकल्पिक मार्ग नहीं होता है। इसका मतलब यदि खाद्य श्रृंखला में किसी एक पोषण स्तर के जीवों की संख्या में तेजी से गिरावट होती है तो पारिस्थितिक तंत्र में अस्थिरता उत्पन्न हो जाती है। क्यों? क्योंकि निचले पोषण स्तर पर स्थित जीवों की संख्या भी तब तेजी से घटने लगेगी, क्योंकि बाज मेढक को खाने लगेगा। मेढकों की संख्या तेजी से कम होगी तो टिड्डों की संख्या तेजी से बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। जब टिड्डों की संख्या ज्यादा बढ़ जाएगी तो घास खत्म होने लगेगा, इससे पारिस्थितिक तंत्र अस्थिर हो जाएगा। लेकिन खाद्य जाल में क्या होता है? खाद्य जाल में कई खाद्य श्रृंखलाएं परस्पर जुड़ी रहती हैं। खाद्य जाल कई खाद्य श्रृंखलाओं का परस्पर जुड़ा हुआ नेटवर्क होता है, उसमें कई खाद्य श्रृंखलाएं परस्पर जुड़ी रहती हैं। इसके चलते ऊर्जा प्रवाह के कई वैकल्पिक रास्ते होते हैं। यहाँ पे आपने देखा, यहाँ पे ऊर्जा प्रवाह का एक ही रास्ता नहीं है। अगर इस रास्ते में कोई व्यवधान उत्पन्न होता है तो ऊर्जा प्रवाह का एक दूसरा रास्ता भी है। चूहा के बाद सांप और जंगली बिल्ली है तो चूहे के बाद उल्लू और बाज भी है, है ना। घास के बाद टिड्डा, मेढक, सांप, जंगली बिल्ली, तो घास के बाद खरगोश भी है और खरगोश के बाद सीधे जंगली बिल्ली है। यानी खाद्य जाल में कई खाद्य श्रृंखलाएं परस्पर जुड़ी हुई होती हैं, यानी खाद्य जाल में ऊर्जा प्रवाह के कई वैकल्पिक मार्ग उपलब्ध होते हैं। फिर वैकल्पिक ऊर्जा प्रवाह के वैकल्पिक रास्ते जितने ही अधिक होंगे, वैकल्पिक रास्ता कब अधिक होगा? जब किसी पारिस्थितिक तंत्र में जैव विविधता अधिक होगी। वही तो मैंने बताया कि जब किसी पारिस्थितिक तंत्र में जैव विविधता अधिक होती है तो खाद्य जाल की विविधता बढ़ती है। खाद्य जाल की विविधता जितनी बढ़ेगी, पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता में वृद्धि होगी। तो ऊर्जा प्रवाह के वैकल्पिक रास्ते जितने ही अधिक होंगे, पारिस्थितिक तंत्र उतना ही स्थिर होगा। कैसे? अभी तो बताया कि वैकल्पिक रास्ते जितनी अधिक होंगे, यानी जैव विविधता जितनी अधिक होगी, खाद्य जाल की विविधता बढ़ेगी। खाद्य जाल की विविधता बढ़ेगी तो पारिस्थितिक तंत्र उतना ही स्थिर रहेगा। कैसे? अब हम देख लेते हैं। एक खाद्य जाल लेते हैं, ये मान लेते हैं एक खाद्य जाल है। किसी खाद्य जाल में किसी, ये खाद्य जाल की दो खाद्य श्रृंखलाएं दिखाई गई हैं। एक खाद्य श्रृंखला ये है और दूसरी खाद्य श्रृंखला ये है। किसी खाद्य जाल में, खाद्य जाल में किसी एक खाद्य श्रृंखला में, खाद्य जाल में किसी एक खाद्य श्रृंखला में यदि किसी एक पोषण स्तर के जीवों की संख्या मान लेते हैं कम होने लगती है तेजी से, किसी एक श्रेणी के जीवों की संख्या यदि तेजी से कम होने लगती है, यानी सांप की संख्या तेजी से कम होने लगती है, तो उसी खाद्य श्रृंखला में ऊपरी श्रेणी पर या ऊपरी पोषण स्तर पर स्थित जो उपभोक्ता होता है, फिर से सुन लीजिए, किसी खाद्य जाल में, किसी खाद्य जाल के किसी एक खाद्य श्रृंखला में किसी एक पोषण स्तर की उपभोक्ता की संख्या अगर तेजी से कम होने लगती है तो उस उसके ऊपर स्थित पोषण स्तर का जो उपभोक्ता होता है वो अपने भोजन के लिए दूसरी खाद्य श्रृंखला में उसी श्रेणी के उपभोक्ता को अपना भोजन बना लेता है। यानी अगर सांप की संख्या कम हो गई तो नेवला किसको बना लेगा भोजन? मेढक को बना लेगा। आप देखिए, सांप दूसरी दूसरी पोषण स्तर पर है, तीसरे पोषण स्तर पर है और मेढक भी तीसरे ही पोषण स्तर पर है। एक, दो, तीन, यहां भी एक, दो, तीन, यानी मेढक और सांप दोनों तीसरे पोषण स्तर पर हैं। तो समझिए, फिर से रिपीट कर रहा हूं, किसी खाद्य जाल में, किसी खाद्य जाल के किसी एक खाद्य श्रृंखला में यदि किसी पोषण स्तर पर स्थित उपभोक्ता की संख्या तेजी से गिरती है तो उस पोषण स्तर के ऊपर स्थित उपभोक्ता अपने भोजन के लिए दूसरी खाद्य श्रृंखला में उसी पोषण स्तर के दूसरे जीव को अपना शिकार बना लेता है। इससे जो पारिस्थितिक तंत्र है स्थिर रहता है। क्यों? क्योंकि इसको ऊर्जा प्रवाह का एक वैकल्पिक रास्ता मिल गया। ऊर्जा प्रवाह के वैकल्पिक रास्ते जितने ही अधिक होंगे तो नेवला को ऊर्जा प्रवाह यानी भोजन का एक वैकल्पिक रास्ता मिल गया, इसका रास्ता अवरुद्ध नहीं हुआ। अगर इस रास्ते से ऊर्जा प्रवाह नहीं हो पाएगा तो इस रास्ते से हो जाएगा ऊर्जा प्रवाह। तो ऊर्जा प्रवाह के वैकल्पिक रास्ते जितने अधिक होंगे पारिस्थितिक तंत्र उतना ही स्थिर होगा। इस प्रकार क्लियर है कि आहार जाल की जो विविधता है, आहार जाल की विविधता पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता को बढ़ाती है। इसको शुरू से बोलें तो किसी भी पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता जितनी होगी उसमें जैव जीवों की विविधता उतनी अधिक होगी, जीवों की जातियों की विविधता अधिक होगी। जब जैव विविधता अधिक होगी तो खाद्य जाल की विविधता बढ़ेगी और खाद्य जाल की विविधता में जितनी अधिक वृद्धि होगी पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता भी उतनी अधिक होगी। क्यों? क्योंकि खाद्य जाल की विविधता बाहरी जीवों के अतिक्रमण को बर्दाश्त करने की पारिस्थितिक तंत्र की क्षमता को बढ़ाती है। खाद्य जाल की विविधता बाहरी जीवों के अतिक्रमण को बर्दाश्त करने की पारिस्थितिक तंत्र की क्षमता को बढ़ाती है। अब तक आपने जो भी पढ़ा, ये पारिस्थितिक तंत्र के अंतर्गत पारिस्थितिक तंत्र जो अध्याय है, कुछ आधारभूत समझ वाले बिंदुओं को ही लिया गया है। अगर यहां तक आपने बखूबी समझ लिया है तो कॉन्सेप्ट या अवधारणात्मक समझ से संबंधित जितने भी सवाल आपसे पूछे जाएंगे उसको आप गलत नहीं करेंगे। यहां से पूछे जाने वाले ज्यादातर सवाल फैक्चुअल नहीं होंगे, ये आपसे कथन के रूप में पूछे जाएंगे। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आने वाले पीसीएस परीक्षाओं में भी पीसीएस परीक्षा का जो प्रीलिम वाला एग्जाम होता है, प्रीलिम एग्जाम में अब तक फैक्चुअल सवाल पूछे गए थे, लेकिन 2020 से प्रीलिम परीक्षा कोई भी पीसीएस, स्टेट पीसीएस हो, उसमें प्रीलिम एग्जाम में फैक्चुअल सवाल कम पूछे जाएंगे। अब कथन आधारित सवाल आपको अधिक दिए जाएंगे, इसलिए तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए। हाल ही में उत्तर प्रदेश पीसीएस 2019 की मुख्य परीक्षा 18 अक्टूबर से 22 अक्टूबर तक आयोजित हुई। इसी अट्ठाईस, अठारह अक्टूबर से 22 अक्टूबर तक इस परीक्षा में, मुख्य परीक्षा में आईएएस स्तर तक के सवाल पूछे गए थे। पहले क्या होता था, पहले बहुत ही साधारण से सवाल पूछे जाते थे जिनका उत्तर लिखने में समस्या नहीं आती थी, लेकिन जिस तरह से विश्लेषण परक सवाल पूछे गए इस बार यूपी पीसीएस मुख्य परीक्षा में, मैं जीएस प्रश्न पत्र की बात कर रहा हूं, जीएस में चार प्रश्न पत्र होते हैं मुख्य परीक्षा में, तो विश्लेषण परक प्रश्न पूछे गए, अवधारणात्मक समझ देखी गई, परखी गई, मतलब सवालों के स्तर कहीं से भी आईएएस के स्तर से कम नहीं था। तो अगर मुख्य परीक्षा पीसीएस परीक्षा का स्तर अगर आईएएस परीक्षा के स्तर पर हो गया है तो प्रारंभिक परीक्षा भी अब आईएएस परीक्षा के स्तर पर जाएगी। आप ये सोचना छोड़ दीजिए कि फैक्चुअल सवाल अधिक पूछे जाएंगे। कॉन्सेप्ट जितना ही आपका तगड़ा होगा उतना ही आप अच्छे से सही उत्तर तक प्रारंभिक परीक्षा में पहुंच पाएंगे। पर्यावरण पारिस्थितिकी के अगले वीडियो में हम लोग मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।